नमस्कार, आज हम बात करेंगे Plastic Mukt Bharat की। तो प्लास्टिक किस तरह से जल, ज़मीन और हमारे वायुमंडल को दूषित कर रही है, इसी को देखते हुए भारत सरकार ने Plastic Mukt Bharat की शुरुआत की। तो सरकार का उद्देश्य है कि सन 2022 तक देश को सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति मिले। इसी विषय पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ हैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय के पर्यावरणविद डॉक्टर जयप्रकाश वर्मा। वर्मा जी, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते नमस्ते।
डॉक्टर साहब, प्लास्टिक जो कि आजकल मनुष्य का एक अहम हिस्सा हो गया है और ये हमारे स्वास्थ्य के लिए भी हानिकारक है, जल, ज़मीन और वायुमंडल को भी दूषित कर रहा है, तो इसको आप किस रूप में देखते हैं?
हम्म। ये प्लास्टिक एक बहुत बड़ी समस्या है। जिस तरह से सबसे पहले ये सिंगल यूज प्लास्टिक का जो शब्द या ये आया, इसको हमारे देश में सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा हुई 2019 में, जिसमें भारत के रिप्रेजेंटेटिव ने सबसे पहले इसको एकल यूज प्लास्टिक, जिसको सिंगल यूज प्लास्टिक कहते हैं, सभा में इन्होंने इस पे अहम मुद्दा उठाया कि एकल यूज प्लास्टिक को बैन किया जाना चाहिए।
हम्म, हम्म।
इसी संदर्भ में 2021 में आ, भारत सरकार ने कचरा प्रबंधन अधिनियम को भी संशोधित किया कि जिसमें सिंगल यूज प्लास्टिक को जुलाई 2022 तक बैन किया जाना चाहिए और जो है 2021 से जो प्लास्टिक की थिकनेस है 50 माइक्रान से बढ़ा के 75 माइक्रान और जुलाई के बाद 22 जुलाई जुलाई 2022 तक इसको थिकनेस जो है 125 माइक्रान होना चाहिए, जिससे कि इसको हम रिसाइकलिंग कर सकें, मल्टीपल बार यूज कर सकें।
हम्म, हम्म।
तो इस तरह से
तो ये जो सिंगल यूज प्लास्टिक मतलब का कंसेप्ट क्या है, जिसे सिंगल यूज प्लास्टिक को हम कैसे कैटेगराइज करेंगे कि ये सिंगल यूज प्लास्टिक है?
सिंगल यूज प्लास्टिक जनरली ये शब्द एकल यूज प्लास्टिक आया कि जो एक बार यूज करके हम उसको पुनः फेंक देते हैं। जैसे जो भी शादी समारोह हो रहा है, कोई पार्टी, कोई फंक्शन हो रहा है, जैसे खाने के प्लास्टिक के प्लेट्स हैं, ग्लास हैं, स्टिकर्स हैं, पीने के बॉटल्स हैं और जितने आइसक्रीम है उसकी पैकिंग है, बहुत सारे ऐसे मटेरियल है एक बार हम यूज करके जिसको पुनः फेंक दें, तो ऐसे बहुत सारे आइटम्स हैं जिसमें पैकिंग की जाती है उसको भी तो गवर्नमेंट ने उसमें कुछ कैटेगराइज करके अप्रॉक्सीमेट थर्टी आइटम को 2022 तक बैन करने के लिए कि इसको जो भी आयात, निर्यात और इसके स्टोरेज, भंडारण और बिक्री पे रोक लगाने के लिए इन्होंने ये अधिनियम जारी किया है।
पीने की बाटल है। हम्म, हम्म। हम्म,
तो सिंगल यूज प्लास्टिक इस तरह से कि अगर हम काफ़ी चीज़ें बैन कर दें सिंगल यूज को, तो हम लोग काफ़ी हद तक कुछ परसेंटेज जो है प्लास्टिक को कम कर सकते हैं पर्यावरण में।
हम्म, हम्म।
इसके अल्टरनेटिव क्या हो सकता है, क्योंकि अगर हम बैन कर रहे हैं तो इसका अल्टरनेटिव भी आना चाहिए।
हाँ, विकल्प क्या होना चाहिए?
विकल्प ये है कि सबसे पहले कि जो हमारे कागज़ के बैग्स हैं, जूट के बैग्स हैं, कपड़े के बैग्स हैं, और जैसे हमने कि एक अभी कुछ ऐसे इंडस्ट्रियल को भी अल्टरनेटिव होना चाहिए इंडस्ट्री के प्रोडक्शन के लिए, तो ट्राइडेंट एक कंपनी है जो कि होम टेक्सटाइल अभी बिहार में और झारखंड में शुरू किया है, जो कि राइस स्ट्रा है, पुआल है और जो है गेहूं का जो भूसा है या स्ट्रा है, फार्मर से वो ले लेते हैं और लेके उसको थोड़ा डिकम्पोज करके और उसको जो है कंप्रेस करके जो है प्लास्टिक के बैग्स हो गए और चटाई हो गई और खाने के प्लेट्स हो गए, गिलास हो गए, अभी ये बना रहे हैं स्मॉल लेवल पे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो रिसाइक्लेबल है क्योंकि ये जो है ऑर्गेनिक मैटर है, ये फिर जो है हम जो है इसको ऑर्गेनिक रेसिड्यू से बना रहे हैं, तो ये ईजिली जो है फिर वो नेचर में जाएगा तो डिग्रेडेबल ईजिली हो जाएगा एज ए कार्बन सोर्स, और इससे मिट्टी की उर्वरा शक्ति भी बढ़ेगी।
मतलब कि ये कहा जाए कि ये रिसाइकलेबल है। हम्म हम्म। ज़मीन में मिल जाएगा। हम्म हम्म।
अब अगर हम प्लास्टिक डालते हैं तो प्लास्टिक से हमारा जल, ज़मीन और वायु तीनों प्रदूषित होता है। तो वायु कैसे प्रदूषित होता है? वायु अगर हम उसको प्लास्टिक को बर्न करते हैं तो डाइऑक्सिन, फ्यूरान और बहुत सारे हाइड्रोकार्बन रिलीज होता है जो हम सांस के माध्यम से हमारे शरीर में जाता है तो फेफड़े को, हार्ट को, किडनी को, फिर बहुत सारी बीमारियां उत्पन्न करता है।
हाँ, जलाते हैं। हम्म।
और अगर इसको हम जो है जल में जाता है, जल में जाता है तो जल में जो जलीय जीव हैं, अभी ये प्लास्टिक नए टर्म में नैनो प्लास्टिक आ गया है।
हम्म हम्म।
जल में जाने के बाद स्मॉल स्मॉल छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड हो जाता है और उससे जो है जलीय जीव अपने अंदर उसको ले लेते हैं और उनके जो है जाके जलीय जीव को बहुत नुकसान पहुंचा रहा है। और कुछ तो बड़े जैसे फिशेज हैं, मछलियां हैं, उनको मानव फिर खाते हैं तो मानव के शरीर में जाता है, उससे हमारे बहुत सारे रोग जो है फैल रहे हैं, उत्पन्न हो रहा है, तो जलीय होगा।
हाँ हाँ। उत्पन्न होते हैं।
मिट्टी में क्या है कि मिट्टी में एक तो जाता है कचरा पॉलीथीन, तो इससे तो एक बेसिक है कि आप देखेंगे कि सैकड़ों साल, हजारों साल तक पड़ा रहता है, डिग्रेड नहीं होता है।
वो सैकड़ों साल उसी तरह में पड़ा रहता है।
और इसको जो है पहला तो बेसिक है कि हमको इसमें बारिश के समय आते ही पूरे सीवर पाइप नॉलेज ब्लॉक हो जाता है, एक तो इससे समस्या आ जाती है।
हम्म हम्म।
दूसरी समस्या है कि मिट्टी में पड़ा रहता तो जिस मिट्टी में जहाँ रहता है उसमें ना कोई पौधा ग्रो कर सकता है, अगर वो धीरे धीरे मिट्टी वहाँ बंजर होती जाती है।
हम्म हम्म।
तो इसलिए मिट्टी के लिए नुकसानदायक है, हवा में भी नुकसानदायक है, जलीय जीव में। और दूसरा एक समस्या है कि अगर इसको कंटिन्यू हम प्लास्टिक में कोई गर्म चीज़ रखते हैं लॉन्ग टर्म के लिए, जैसे बाटल है, बच्चों को माँ दूध पिलाती हैं, हम आप जो है कुछ गर्म चीज़ें कई बार होता है कि नहीं है तो प्लास्टिक में ही भर लिए, गर्म दूध है ऐसे है, ले जाके कहीं ट्रांसपोर्ट करते तो उसमें जो है बिस्फिनॉल एक कंपाउंड होता है जो प्रोसेसिंग में यूज होता है प्लास्टिक में, वो रिलीज हो जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
उसको अगर हम लॉन्ग टर्म तक प्लास्टिक में कोई गर्म चीज़ लेते हैं तो उससे हमारे शरीर में कैंसर, और बहुत सारे जो है कार्डियोवैस्कुलर डिजीज और पेट की बहुत सारी बीमारियाँ, जेनेटिकल डिसऑर्डर, आई की इरिटेशन, अस्थमा, बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ होती हैं। और आजकल कैंसर एक बहुत बड़ी बीमारी है। आप देखते हैं कि कैंसर अभी हम लोग को ये था कि चार छः दस आदमी में होता था, अभी तो हर घर में और हर रिलेटिव हर नोन में बढ़ रहा है। तो बहुत सारी ऐसी बीमारी है, बहुत सारी उत्पन्न है, हमको पता नहीं है कि रियल कारण क्या है।
इसका काफ़ी जो है समस्या उत्पन्न हो रही है।
तो I think plastic बहुत बड़ा एक रीजन है और इस तरह से।
डॉक्टर साहब, जैसे उपभोक्ता है उसके सामने भी एक समस्या आती है कि चाहे वो पैकेजिंग मटेरियल हो या वो कहीं कहीं बाहर भी निकलता है तो उसके सामने भी एक विकल्प नहीं रहता है।
हाँ। हम्म।
तो इसके लिए आप मतलब किस तरह का जन जागरूकता अभियान चलाना चा, चाहेंगे या उनके सामने किस तरह का विकल्प हो सकता है?
उनके सामने हमें लगता है जन जागरण अभियान के लिए यही है कि पहले उनको जितने भी उपभोक्ता हैं उपयोग कर रहे हैं, उनको ये है कि अपने घर से या जो भी है, जैसे प्लास्टिक्स के अल्टरनेटिव के रूप में जूट का बैग्स है, खादी बैग्स पहले बहुत चला करता था, कपड़े के बैग हैं, इस तरह से पेपर्स बैग हैं, उसके रूप में हमें लगता है कि अगर हम मार्केट में सब्जी लेने जाते हैं, कोई सामान लेने जाते हैं, तो हमको ये सब चीज़ें प्रैक्टिस में लाना होगा कि आज हम सब्जी लेने जा रहे हैं तो हम ये बैग लेके जाएंगे, उसमें लाएंगे, फिर पता चला सब्जी निकाल के रखिए, फिर उस बैग को रेडी रखिए कि हमको कल लेके जाना है।
हम्म। हम्म हम्म।
एक तो ये करना पड़ेगा हमको अल्टरनेटिव के रूप में।
हम्म हम्म।
और इस रूप में ये होगा कि हम आ, तैयार रहें कि जो जूट अल्टरनेटिव बैग है कंपनी के लिए हम रॉ मटेरियल भी प्रोवाइड कराएं और सरकार इस पे जोर दे क्योंकि कुछ सब्सिडी दे कि अल्टरनेटिव कैसे बना सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे जो है होम टेक्सटाइल हैं, हमारे घर की महिलाएं भी बहुत ऐसा जानती।
मतलब सरकार इस पर जोर दे। हम्म हम्म।
पहले अगर आपको आ, है कि हाँ
नहीं, जूट इंडस्ट्री तो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। अभी इवन देखा जाए तो जो खाद की बोरियां हैं प्लास्टिक में आने लगी हैं।
प्लास्टिक में आने रही, इसी के लिए गवर्नमेंट को सब्सिडी दे के किसान जूट पैदा करें और तभी पैदा करें कि उनको उसका अच्छा रेट मिले, क्योंकि उनके लिए इंडस्ट्री होगा नियर बाई लेके और उसको जो है बैग्स बना के, क्योंकि जब मार्केट में कोई अल्टरनेटिव नहीं होगा प्लास्टिक का, गवर्नमेंट स्ट्रिक्टली बैन कर देंगी, तो I think हमारे पास जब कोई अल्टरनेटिव नहीं होता तो हम जो है जो अल्टरनेटिव है वही यूज करना शुरू करते हैं,
हाँ, या जो आसान लगता है।
आसान लगता है। और हमें लगता है कि कुछ दिन पहले जो लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने जब स्ट्रिक्ट किया था, सब्जी की दुकान और वैसे में कोई भी प्लास्टिक नहीं दे रहा था, तो हम मजबूरी में कोई भी चीज़ था तो सब घर से लेके जाते थे। कई बार ऐसा होता दुकान से वापस आना पड़ता था कि हमारे पास कुछ नहीं है, अदरवाइज आप वन रुपीज़ टू रुपीज़ दीजिए तब वो आपको जो है डिग्रेडेबल बायोडिग्रेडेबल बैग्स में देता था।
बाय। डॉक्टर साहब, जैसे सरकार को और साइंटिस्ट को मतलब इस दिशा में काम करने के लिए क्या करना चाहिए?
इवन हम्म हम्म। साइंटिस्ट और सरकार को सबसे पहले बैठ के इस पे कुछ अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाने चाहिए, जैसे अल्टरनेटिव चीज़ क्या बन सकता है, इसकी कास्ट क्या होगी, और उस पर गवर्नमेंट को कुछ रिसर्च के लिए, जैसे ये बताए कि जो ट्राइडेंट कंपनी ने शुरू किया है उसके बेसिस पे हम रॉ मटेरियल ऑर्गेनिक रेसिड्यू को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं प्लास्टिक।
हम्म, हम्म।
और दूसरा एक है कि रिसर्च के रूप में बायोप्लास्टिक भी हम बना सकते हैं, रिसाइकलिंग रहे।
हाँ, जो कि रिसाइकलेबल रहे।
और इस पे बहुत सारा विदेशों में रिसर्च चल रहा है और इसको बनाने के लिए हमें लग रहा है बहुत ज़्यादा मनी की ज़रूरत नहीं। एक सिंपली स्मॉल इंडस्ट्री अगर हम माइक्रोब का यूज करके और जो है रॉ मटेरियल जो भी ऑर्गेनिक रेसिड्यू है उसको माइक्रोब यूज करके और जो है ईपीएस जो एक्स्ट्रा पॉलीसेक्राइड एक कंपाउंड होता है उसके थ्रू हम बायोप्लास्टिक बना सकते हैं।
हम्म, हम्म।
और बायोप्लास्टिक ईजिली जो है नेचर में जाएगा तो डिग्रेड हो जाएगा बहुत सारे टाइम में। तो ये एक अल्टरनेटिव बेस्ट है। और जूट है, पेपर्स है, तो इस तरह से हमें लगता है कि बहुत आसानी से हम लोग इसको अल्टरनेटिव गवर्नमेंट के साथ बैठ के एक प्रोजेक्ट बना सकते हैं।
और धीरे धीरे इसमें जो है एक तरह से कहा जाए कि कामयाबी भी मिल सकती है और हम सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्त भी पा सकते हैं।
तो नहीं नहीं, ये एकदम हंड्रेड परसेंट है कि अगर इसमें जन जागरण अभियान के थ्रू हम सुधरेंगे तो देश सुधरेगा। इसीलिए पर्या पॉलीथीन मुक्त भारत की ज़रूरत है। पॉलीथीन हटाओ, देश को बचाओ, पर्यावरण को बचाओ, ये बहुत ज़रूरी है।
तभी जो है मनुष्य का अस्तित्व जो है रह सकता है।
तभी हम जो है मनुष्य का अस्तित्व जो सस्टेनेबिलिटी है वो आएगी।
ठीक है डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आए और प्लास्टिक मुक्त अभियान से संबंधित काफ़ी जानकारी जो है हमारे दर्शकों को दी और आज ज़रूरत भी है कि लोगों के अंदर जागरूकता आवे और सरकार और वैज्ञानिक को इस दिशा में काम करने की भी ज़रूरत है, तभी देश को हम प्लास्टिक मुक्त बना सकते हैं। डॉक्टर साहब, आप स्टूडियो में आए, बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
ओके, नमस्कार, thank you, धन्यवाद।